Hello everyone, welcome back to my channel one vision MBBS। तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Perineum की एनाटॉमी के बारे में, ठीक है। देखिए, Perineum की एनाटॉमी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन में। तो Perineum है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको अच्छी तरह से विथ कॉन्सेप्ट समझना होगा। तो इस वीडियो में हम Introduction of Perineum, मतलब कि Perineum क्या है उसे समझने वाले हैं, ठीक है, विद the diagram. देखिए, इस वीडियो में सबसे पहले हम देखेंगे Perineum की डेफिनेशन और उसमें क्या-क्या आता है, ठीक है, उसमें कौन-कौन से ओरिफिस आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे Perineum की बाउंड्रीज के बारे में इसी डायग्राम से, ठीक है। इस डायग्राम से हम Perineum की बाउंड्रीज को अच्छी तरह से समझने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद हम देखने वाले हैं Perineum को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एनल रीजन और यूरोजेनाइटल रीजन रीजन, ठीक है। तो इन दोनों रीजन को किस तरह से हम डिवाइड करते हैं वो हम डायग्राम से समझने वाले हैं, ठीक है। और लास्ट में हम पढ़ेंगे कि हमें Perineum देखने को कैसे मिलता है, ठीक है, Perineum में क्या-क्या हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू कर दे करते हैं Perineum से। देखिए, Perineum क्या है? Perineum is the region at the lower end of trunk in interval between two thighs, ठीक है। अब मान लीजिए कि जो हमारी लोअर ट्रंक है ना, ट्रंक का जो एंड पार्ट है उसके नीचे आता है, ठीक है, और दोनों थाई के बीच में। देखिए आप डायग्राम से समझिए, यहाँ पे देखिए, ये अगर आप किसी भी पेशेंट को लिथोटोमी पोजीशन में सुलवाएंगे तो जो आपको चाइल्ड बर्थ के दरमियान आप मदर को किस पोजीशन में सुलवाते हैं, लिथोटोमी पोजीशन में, ठीक है। तो उस पोजीशन के दरमियान आपको जो दिखता है ना वो पार्ट है हमारा Perineum. देखिए ये स्क्वायर पार्ट है ना, ये है हमारा Perineum, ठीक है। तो ये Perineum कहाँ पे प्रेजेंट है? एक तो आप कह सकते हैं lower end of the trunk, ठीक है, ट्रंक का लोअर एंड है, और दोनों थाई, देखिए ये थाई है ना दोनों, इन दोनों थाई के बीच में ही प्रेजेंट है हमारा Perineum. तो यहाँ पे यही लिखा है, perineum is the region at the lower end of trunk in interval between two thighs, ठीक है। फिर देखिए Perineum में क्या प्रेजेंट होता है, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया लोकेटेड। देखिए आप यहाँ पे डायग्राम से देखिए ना, यहाँ पे देखिए ये स्क्रोटम है, ये पेनिस है, तो ये क्या है, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया। तो Perineum में क्या प्रेजेंट होता है, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया। आप फीमेल का भी देख लीजिए, ठीक है, देखिए फीमेल का है, तो ये क्या है हमारा एक्सटर्नल जेनाइटेलिया फीमेल में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया लोकेटेड। अब देखिए अब एनाटॉमिकल लोकेशन आपको दे रहा है, ठीक है। Perineum forms the lower division of pelvis that lies below the pelvic diaphragm and pelvic outlet, ठीक है। आप यहाँ पे डायग्राम पे देखिए, ये हमारा पेल्विक डायफ्राम है और ये हमारा पेल्विक आउटलेट। इन दोनों के नीचे जो प्रेजेंट होता है ना, उन दोनों के नीचे पेल्विक डायफ्राम या फिर आप कह सकते हैं पेल्विक आउटलेट, उसके नीचे से स्किन तक का जो एरिया होता है ना, उसे हम कहते हैं Perineum, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो गई कि Perineum क्या है, हम कैसे देख सकते हैं Perineum को, ठीक है। कहाँ से, एक बार फिर से देख लीजिए, पेल्विक डायफ्राम और पेल्विक आउटलेट, इनके नीचे से लेके जो हमारी स्किन है वहां तक का जो हमारी बॉडी में पार्ट है ना, उसे हम कहते हैं Perineum, ठीक है। अब देखिए Perineum में हमें क्या देखने को मिलता है, ओपनिंग देखने को मिलती है, अभी हम डायग्राम में डायग्राम में देखा था, ठीक है। तो अगर हम मेल की बात करें तो देखिए मेल में हमें क्या देखने को मिलता है, मेल में हमें यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो ओपनिंग देखने को मिलती है, कौन कौन सी, एक तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिस्टम की कौन सी, एनस, तो देखिए ये मेल का पार्ट है तो आपको यहाँ पे एनस देखने को मिलता है, ठीक है, ये एनस है। फिर दूसरा है common opening for genital and urinary system. तो हमें पता है ना कि मेल में जेनाइटल और यूरिनरी सिस्टम की एक ही ओपनिंग होती है, कौन सी, जेनाइटो यूरिनरी ओरिफिस, ठीक है। तो ये कहाँ पे होता है, पेनिस के थ्रू ओपन होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मेल के बारे में। अब हम फीमेल के बारे में देखते हैं। तो देखिए फीमेल में हमें तीन ओपनिंग देखने को मिलती है, कौन कौन सी, एक तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ओपनिंग, कौन सी, एनस, ठीक है। दूसरी हमारी जेनाइटल ओरिफिस मीन्स की वजाइना, और तीसरी हमारी urinary orifice means urethra open होता है कहाँ पे, हमारे Perineum में, ठीक है। तो ये हो गया Perineum के इंट्रोडक्शन के बारे में, ठीक है। आपको ये डायग्राम अच्छे से याद रखना है क्योंकि आपको समझ तभी समझ पाएंगे, ठीक है, विजुअलाइज कर पाएंगे Perineum क्या है। अब हम देखते हैं बाउंड्रीज ऑफ the perineum के बारे में, ठीक है। तो देखिए Perineum के हम दो तरह से बाउंड्री देखेंगे। एक तो हम देखेंगे सुपरफिशियल बाउंड्री, मतलब कि ऊपर से उसकी बाउंड्री कौन बनाता है, और एक देखेंगे हम उसकी डीप बाउंड्री के बारे में, ठीक है। तो देखिए सुपरफिशियल बाउंड्री देखने के लिए आपको इस डायग्राम से ही पता चल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए ये एंटीरियर पार्ट हो गया, ठीक है, ये वाला एंटीरियर पार्ट, ये पोस्टीरियर पार्ट, और ये हो गया उसका दोनों लेटरल साइड, ठीक है। तो अगर हम एंटीरियर साइड देखें तो आपको क्या दिखेगा मेल में, मेल में दिखेगा आपको ये वाला पार्ट, कौन सा, स्क्रोटम, ठीक है। और ये फीमेल की बात करें तो फीमेल में आपको क्या दिखेगा, फीमेल में जो ये वाला पार्ट है ना, ये आपको ये वाला पार्ट आपको देखने को मिलेगा ये, और ये है कौन सा पार्ट, ये हमारा मॉन्स प्यूबिस, ठीक है। तो देखिए सुपरफिशियल में एंटीरियर बाउंड्री मेल में देखे तो स्क्रोटम और फीमेल में देखे तो मॉन्स प्यूबिस, ठीक है।
अब हम पोस्टीरियर की बात करें तो पोस्टीरियर में मेल हो या फीमेल दोनों में क्या आता है, दोनों में आता है हमारा बटक्स, ठीक है। ये जो बटक वाला पार्ट है ना, ये बनाता है पोस्टीरियर बाउंड्री। और लेटरल साइड की ओर देखें तो ये है लेटरल साइड, तो लेटरल साइड पे क्या बनाता है, थाई का अपर पार्ट। ये क्या है, ये हमारी थाई है और ये उसका अपर पार्ट है, तो upper part of the medial side of thigh क्या बनाता है, लेटरल बाउंड्री, ठीक है, superficial lateral boundary of the perineum. यही यहाँ यही यहाँ पे लिखा है। एंटीरियर में स्क्रोटम मेल में, फीमेल में मॉन्स प्यूबिस, पोस्टीरियर बटक बनाता है, लेटरल साइड क्या बनाता है, मीडियल साइड ऑफ थाई का अपर पार्ट, ठीक है। ये हो गई सुपरफिशियल बाउंड्री। अब देखिए आपको देखनी है डीप बाउंड्री, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और डीप बाउंड्री अगर आपने पेल्विक आउटलेट की बाउंड्रीज देखी होगी तो यही बाउंड्री है हमारी Perineum की डीप बाउंड्री, ठीक है। तो चलिए हम डायग्राम से, इसी डायग्राम से देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए ये है हमारा Perineum, ठीक है। ये जो स्क्वायर वाला डायमंड शेप अभी आपने देखा था ना, ये पूरा का पूरा डायमंड शेप है हमारा Perineum, और ये क्या है, deep part of the perineum, ठीक है। तो देखिए ये है हमारा एंटीरियर साइड, क्योंकि यहाँ पे क्या है, प्यूबिक सिम्फाइसिस। ये हमारा पोस्टीरियर साइड, क्योंकि क्या है, कॉक्सिक्स, ठीक है। और ये दोनों है लेटरल साइड, ठीक है। ये आप लिख लीजिए लेटरल, और ये भी लेटरल साइड, ठीक है। अब देखिए एंटीरियर साइड पे आपको क्या दिखता है, एंटीरियर ये Perineum है तो उसके बिल्कुल एंटीरियर क्या है, ये जो ग्रीन मैंने बनाया हुआ है ये पार्ट, ठीक है। ये क्या है हमारा, ये है हमारा आर्क्यूएट प्यूबिक लिगामेंट। क्या है, ये है हमारा आर्क्यूएट प्यूबिक लिगामेंट, ठीक है। और दूसरा हमें क्या देखने को मिलता है, तो ये बोनी पार्ट, ठीक है। और इसी बोनी पार्ट को हम क्या कहते हैं, प्यूबिक आर्च। और ये क्या है, अपर एंड, तो उसे हम कहेंगे upper part of the pubic arch, ठीक है। देखिए ये है हमारी प्यूबिक आर्च, तो ये उसका है अपर पार्ट, तो upper part of the pubic arch, ठीक है। तो एंटीरियर क्या बनाता है, प्यूबिक आर्च, किसका, upper part of the pubic arch, और आर्क्यूएट प्यूबिक लिगामेंट, या फिर आप कह सकते हैं इंफीरियर प्यूबिक लिगामेंट, जो यहाँ पे ग्रीन से बनाया हुआ है, ठीक है। ये हो गया उसकी एंटीरियर बाउंड्री, ठीक है। अब हम देखते हैं पोस्टीरियर बाउंड्रीज। तो ये देखिए पोस्टीरियर हमें देखने को मिलता है कॉक्सिक्स, ठीक है। तो ये क्या है हमारी टिप, तो हम कह सकते हैं कि जो पोस्टीरियर बाउंड्री है हमारी Perineum की, वो कौन बनाता है, टिप ऑफ द कॉक्सिक्स, ठीक है। तो यही लिखा है यहाँ पे टिप ऑफ द कॉक्सिक्स. अब हम लेटरल साइड देखें तो देखिए लेटरल बाउंड्री कौन बनाता है, डायग्राम से देखिए। एक तो ये क्या है, ये हमारी इशियो प्यूबिक रेमस, ठीक है। ये प्यूबिक आर्च है, ठीक है, ये प्यूबिक आर्च है, और उस आर्च में से ये क्या बनाती है, इशियो प्यूबिक रेमस। तो ये है हमारी इशियो प्यूबिक रेमस रेमस, ठीक है।
फिर देखिए ये जो पार्ट बना है ना यहाँ पे, ये हमारा कुछ ट्यूबरोसिटी लाइक पार्ट होगा, ठीक है। अगर आप डायग्राम देखेंगे तो देखिए ये हमारी इशियल ट्यूबरोसिटी और ये है हमारा सेक्रोट्यूबरस लिगामेंट। तो ये पूरा का पूरा पार्ट है वो क्या बनाता है, lateral boundary of the perineum, ठीक है। कौन कौन से, ये हमारे ischiopubic rami, ischial tuberosity and sacrotuberous ligament. देखिए प्यूबिक आर्च ये वाली, ठीक है, ये ऊपर वाला पार्ट, ये हमारी प्यूबिक आर्च और ये हमारी इशियोप्यूबिक रेमाई जो इशियम और प्यूबिक को जोड़ती है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी deep boundaries of the perineum, ठीक है। अब देखिए ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारा Perineum का, ठीक है। यहाँ से ही आपको पूरा का पूरा कंसेप्ट आएगा, ठीक है। देखिए Perineum के डिवीजन, देखिए आप डायग्राम देखिए ये Perineum का कि देखिए ये क्या है हमारी इशियल ट्यूबरोसिटी दोनों साइड। तो इस इशियल दोनों इशियल ट्यूबरोसिटी को जो एक लाइन जोड़ती है ना, एक लाइन जोड़ती है, मान लीजिए ये इन दोनों ट्यूबरोसिटी को अगर मान लीजिए एक लाइन जोड़े, तो इस लाइन के थ्रू जो हमारा Perineum है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। एंटीरियर होगा वो एंटीरियर पेरिनियल और पोस्टीरियर होगा वो पोस्टीरियर Perineum, ठीक है। और जो एंटीरियर और पोस्टीरियर Perineum है ये क्या है, ट्रायंगुलर शेप है, ठीक है। तो जो ठीक है, क्या है, ट्रायंगुलर शेप, तो इसीलिए जो एंटीरियर पार्ट है उसे हम कहते हैं Urogenital Triangle, ठीक है। और पोस्टीरियर पार्ट है उसे हम कहते हैं Anal Triangle. देखिए इसे Urogenital Triangle क्यों कहते हैं, क्योंकि जो ये पार्ट है ना, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, यूरेथ्रा, और फीमेल होगी तो यहाँ पे होगा वजाइना, ठीक है। तो यूरिनरी ओरिफिस और जेनाइटल ओरिफिस यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए हम कहते हैं इसे Urogenital Triangle. और जो ये पोस्टीरियर Perineum है वहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे प्रेजेंट होता है हमारा रेक्टम या फिर आप कह सकते हैं एनस, तो इसीलिए हम कहते हैं इसे Anal Triangle, ठीक है। तो इस इमेजिनरी लाइन है वो Perineum को दो पार्ट में डिवाइड करती है, ठीक है। तो यही लिखा है transverse line joining the anterior part of ischial tuberosity and passing immediately anterior to anus divides perineum into two triangle. Posteriorly होगा हमारा एनल रीजियन और एंटीरियरली होगा हमारा यूरोजेनाइटल रीजियन, या फिर आप ट्रायंगल भी कह सकते हैं, ठीक है। अब देखिए एनल रीजियन की बात करें तो एनल रीजियन में हमें क्या देखने को मिलता है, एक तो होता है हमारा termination of anal canal means के एनस या रेक्टम, और दूसरा होता है Ischioanal Fossa. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यूनिवर्सिटी में भी बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। इसके बारे में हम अलग से वीडियो में पढ़ेंगे। ये हो गया एनल रीजियन के बारे में। और दूसरा है हमारा यूरोजेनाइटल रीजियन, ठीक है। तो यूरोजेनाइटल रीजियन में क्या प्रेजेंट होता है, it contains external urogenital organs, ठीक है। Then हमारा superficial perineal pouch and deep perineal pouch, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई बार इन दोनों का डिफरेंस पूछा जाता है यार, कई बार अलग से ही इन दोनों पे सवाल आता है, ठीक है। तो ये भी हम अलग से पढ़ने वाले हैं, ठीक है, Urogenital Triangle में।
तो ये हो गया Anal Triangle के कंटेंट्स, ये हो गया यूरोजेनाइटल रीजन के कंटेंट्स। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, chief neurovascular bundle of perineum is present in pudendal canal. इसके बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं जब हम Ischioanal Fossa पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए जो Pudendal Canal है उसमें क्या प्रेजेंट होता है, कैनाल है तो उसमें कुछ प्रेजेंट भी होगा। क्या प्रेजेंट होता है, pudendal nerve and internal pudendal vessels, ये दोनों चीज़ें प्रेजेंट होती है, ठीक है। और कहाँ पे प्रेजेंट है, lateral wall of ischioanal fossa, ठीक है। तो ये कहाँ पे प्रेजेंट है, Ischioanal Fossa के लेटरल वॉल पे, इसीलिए हम Pudendal Canal को पढ़ते हैं Ischioanal Fossa में। तो ये हो गया दोनों डिवीजन, ठीक है। अब फिर से एक बार डायग्राम में देख लीजिए, ये हमारा Urogenital Triangle और ये हमारा Anal Triangle, ठीक है। अगर आप स्कीमेटिक डायग्राम में भी देखें तो देखिए ये जो एंटीरियर पार्ट है ना, ये है फीमेल का Perineum, ठीक है। तो एंटीरियर पार्ट में क्या है, यहाँ पे यूरेथ्रल ओरिफिस है और ये हमारी वजाइना, तो दोनों यूरेथ्रल ओरिफिस और जेनाइटल ओरिफिस दोनों प्रेजेंट है, इसलिए हम कहते हैं Urogenital Triangle. और यहाँ पे नीचे देखेंगे तो आपको क्या देखने को मिलता है, ये है हमारा रेक्टम। रेक्टम कहाँ पे आता है, Anal Canal, इसलिए इसे कहते हैं Anal Triangle या फिर एनल रीजियन, ठीक है। तो ये हो गया Perineum के इंट्रोडक्शन के बारे में, ठीक है। तो देखिए हमने Perineum के बारे में देख लिया, ठीक है, उसका डायग्राम भी पढ़ लिया, उसकी बाउंड्रीज भी देख ली और उसके डिवीजन को भी देख लिया। लेकिन अभी तक आप अब आगे हमें Perineum में पढ़ना क्या है, ठीक है, तो आप अच्छी तरह से यहाँ पे मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। देखिए आप किसी भी पेशेंट को लिथोटोमी पोजीशन में सुला दीजिए, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपको क्या देखने को मिलता है, सबसे पहले ऊपर हमें देखने को मिलता है डेड बॉडी में क्या देखने को मिलता है, स्किन देखने को मिलता है, ठीक है। अब केडेवर में देख रहे हैं तो सबसे पहले स्किन, अगर हम स्किन को हटा लें तो हमें क्या देखने को मिलता है, सुपर सुपरफिशियल फेशिया, ठीक है। अगर हम सुपरफिशियल फेशिया को भी हटा लें तो हमें देखने को मिलता है डीप फेशिया, ठीक है। इसके नीचे भी डीप फेशिया होता है और डीप फेशिया को भी हटा लें उसके बाद हमें देखने को मिलता है पेल्विक डायाफ्राम, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें किसमें आती है, ये हमारा पूरा का पूरा Perineum. और पेल्विक डायाफ्राम को भी हटा दे तो हमें देखने को मिलता है पेल्विस, ठीक है। ये हो गया अलग पार्ट, ये हो गया हमारा Perineum वाला पार्ट, ठीक है। अब देखिए स्किन हटा ली तो स्किन के बाद हमें क्या देखने को मिलता है, सुपरफिशियल फेशिया। तो देखिए हमने अभी डायग्राम पढ़ा तो हमने उसमें क्या देखा था कि हम दो रीजन में पढ़ने वाले हैं पूरा का पूरा Perineum, ठीक है, Anal Triangle और Urogenital Triangle, इन दोनों पार्ट में पढ़ने वाले हैं। तो देखिए हम अगर मान लीजिए कि Anal Triangle का डाइसेक्शन करें तो हमें क्या देखने को मिलता है अंदर जाते हुए, ओके, डीप जाएंगे। और अगर हम Urogenital Triangle का डाइसेक्शन करें, मतलब कि उसके उसी पार्ट में अंदर की ओर जाए, ठीक है, डाइसेक्ट करते करते, तो हमें क्या देखने को मिलता है, ये हम पूरा का पूरा यहाँ पे समझने वाला है, ठीक है। तो देखिए इस साइड इस साइड जो मैं बनाने जा रहा हूँ ये है हमारा Anal Triangle, ठीक है। और जो इस साइड में जो आपको दिखाऊंगा ये है हमारा Urogenital Triangle, ठीक है, समझ लीजिए, ठीक है। तो स्किन को हटाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, सुपरफिशियल फेशिया। ये अगर हम Anal Triangle में करेंगे ना तो Anal Triangle में हमें सुपरफिशियल फेशिया में क्या देखने को मिलता है, फैट देखने को मिलता है। जबकि अगर हम ये डाइसेक्शन Urogenital Triangle में करें तो यहाँ पे सुपरफिशियल फेशिया दो लेयर का बना हुआ होता है, ठीक है, डीप लेयर और सुपरफिशियल लेयर। जो डीप लेयर है वो कैसा होता है, मेम्ब्रेनस टाइप का होता है, तो इसलिए हम इसे मेम्ब्रेनस लेयर भी कहते हैं और आप उसे कोलिस फेशिया भी कह सकते हैं, ठीक है। फिर सुपरफिशियल है वो फैट का बना हुआ होता है, इसलिए हम इसे कहते हैं फैटी लेयर, ठीक है। तो ये हो गया superficial fascia of the urogenital triangle and anal triangle में होता है फैट, ठीक है। अब और अंदर जाए तो सुपरफिशियल फेशिया को अगर हम हटा दे तो हमें दोनों ही में देखिए दोनों ही ट्राइंगल में हमें स्पेस देखने को मिलती है, ठीक है। तो जो हमारा Anal Triangle है वहां पे जो स्पेस देखने को मिलती है ना उसे हम कहते हैं Ischioanal Fossa, ठीक है। ये पूरी की पूरी जो यहाँ पे स्पेस होती है उसे हम कहते हैं Ischioanal Fossa. जबकि Urogenital Triangle में जो हमें स्पेस देखने को मिलती है उसे हम कहते हैं सुपरफिशियल Perineal Pouch, या फिर आप कह सकते हैं सुपरफिशियल पेरिनियल स्पेस, ठीक है। अगर हम इन दोनों फेस स्पेस है उससे भी अंदर की डीप की ओर जाए तो हमें क्या मिलता है, डीप फेशिया देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए जो Anal Triangle है ना वहाँ पे जो डीप फेशिया वो किसका बना हुआ होता है, वो बना हुआ होता है हमारा inferior fascia of the pelvic diaphragm and obturator fascia. ये जब हम ये दोनों के बारे में आप जब Ischioanal Fossa पढ़ेंगे ना तो डायग्राम से अच्छी तरह से समझने समझेंगे, क्योंकि ये भी Ischioanal Fossa के बाद ही मतलब कि उसके नज़दीक आता है, ठीक है। तो आप तभी समझ पाएंगे, अभी सिर्फ आप देखिए, ठीक है। और जो डीप फेशिया है Urogenital Triangle में किससे बना हुआ होता है, डीप फेशिया है वो ठीक हो जाता है, ठीक है। Urogenital Triangle में जो डीप फेशिया है वो ठीक हो जाता है, वो क्या बनाता है, Perineal Membrane का फॉर्मेशन करता है। तो आप ये कॉन्सेप्ट याद रखना कि जो Perineal Membrane है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है, वो सिर्फ Urogenital Triangle में ही प्रेजेंट होती है, ठीक है, Anal Triangle में नहीं प्रेजेंट होती, ठीक है। अब देखिए Perineal Membrane को भी हम हटा दें, ठीक है, तो फिर हमें एक स्पेस देखने को मिलती है कहाँ पे, Urogenital Triangle में, तो उस स्पेस को हम कहते हैं Deep Perineal Pouch, ठीक है। Anal Triangle में तो हमें पता है ना क्या देखने को मिलता है, Ischioanal Fossa ही होता है, ठीक है। डीप फेशिया के जो ये कंटेंट है ये भी इसमें ही आते हैं, ठीक है। तो देखिए Urogenital Triangle में क्या मिलता है, Deep Perineal Pouch, ठीक है। और फिर Deep Perineal Pouch या फिर डीप पेरिनियल स्पेस को से भी हम डीप जाए तो हमें देखने को मिलता है पेल्विक डायाफ्राम, ठीक है, जो लिवेटर एनाई और कोक्सीजियस मसल से बनता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Perineum का एंडिंग।
ठीक है। तो देखिए हमें Perineum में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। तो देखिए हम पढ़ेंगे Ischioanal Fossa, ठीक है, Superficial Perineal Pouch भी पढ़ेंगे, Perineal Membrane भी पढ़ेंगे और Deep Perineal Pouch भी पढ़ेंगे। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो Perineal Body, वो भी एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इस चार्ट को याद रखना कि यहाँ से अंदर की ओर जाए तो हमें ये ये चीज़ें मिलती है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से आपको एक डिफरेंस पता चलेगा डीप और Superficial Perineal Pouch में कि जो डीप और Superficial Perineal Pouch है उन दोनों को डिफ्रेंशिएट कौन करता है, उसको डिफ्रेंशिएट करता है हमारी Perineal Membrane, ठीक है। तो Perineal Membrane बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो Superficial Perineal Pouch और Deep Perineal Pouch को डिफ्रेंशिएट करती है। तो ये हो गया हमारा पूरा का पूरा Perineum के इंट्रोडक्शन के बारे में, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं Perineal Body के बारे में, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर Perineal Body नहीं होती तो जो हमारे पेल्विस में जो जो ऑर्गन है ना, फीमेल में मान लीजिए यूरेथ्रा है, सॉरी यूट्रस है, ठीक है, तो यूट्रस है, ब्लेडर है, ये सारी के सारी चीज़ हमारे Abdomen में रह ही नहीं सकती, ठीक है। वो किसकी वजह से है? Perineal Body के सपोर्ट की वजह से ही है, या फिर आप कह सकते हैं Perineum के सपोर्ट की वजह से ही है, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं Perineal Body के बारे में। Thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.